ये तस्वीर देख लीजिए। अगर आप बहुजन समाज से हैं, सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, तो आप सब इनके मुरीद होंगे, क्योंकि ये लोग बीजेपी का विरोध करते हैं। लेकिन इसमें से देखिए, डॉक्टर निम्मो ये कौन है, इसकी सच्चाई नहीं पता है। रोल्फ गांधी ये कौन है, इसकी भी सच्चाई नहीं पता है। आदेश रावल को हम सब जानते हैं, पत्रकार है। उत्कर्ष को हम सब जानते हैं, पत्रकार है, सवर्ण समाज से हैं। डॉक्टर मेदुसा को हम लोग सब जानते हैं। जाकिर अली, ये तमाम लोग थे। और कल दिलीप मंडल को घेर कर ऑनलाइन लिंचिंग की कोशिश हो रही थी। आपको पता है क्यों? क्योंकि दिलीप मंडल इस देश में जाति का डिस्कोर्स चलाते हैं। वो कहते हैं कि ये जो तमाम लोग हैं, इनको बाबा साहेब से ज्यादा पढ़ा लिखा मान लीजिए। इस देश में सबसे पहले जाति का डिस्कोर्स किया कबीर साहब ने, उसके बाद रविदास महाराज ने, उसके बाद फूले साहब ने, पेरियार ने, डॉक्टर अंबेडकर ने, रामस्वरूप वर्मा ने, जगदेव प्रसाद ने, सोनेलाल पटेल ने, मायावती जी ने, कांसीराम साहब ने। वो सब कुछ नहीं है। और इन लोगों को समझ लीजिए जो लगातार दिलीप मंडल को गलत ठहरा रहे हैं। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. मैं फिर कह रहा हूं, जो जितना पढ़ा लिखा होता है वो उतना महीन जातिवादी होता है। ठीक उसी तरह से जो पढ़ा लिखा बहुजन है वही जातिवाद के खिलाफ लड़ता है। तो इन तस्वीरों में देख लीजिए, दरअसल ये पूरा मामला शुरू हुआ, दिलीप मंडल ने कहा कि करण सांगवान ने जो बात कही है कि पढ़े लिखे आदमी को ही वोट दीजिए, इससे तो भगवतिया देवी कभी संसद में ही नहीं आएगी। इस देश के करोड़ों SC ST OBC के लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, तो क्या उनको चुनाव लड़ने का हक नहीं है? उसके बाद उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ ने कह दिया था कि ग्रेजुएट आदमी ही चुनाव लड़ेगा। नतीजा हुआ कि गरीब लोगों ने राजनीति से दिलचस्पी लेनी खत्म कर दी और डेमोक्रेसी आज वहां खतरे में है। तो कहना क्या चाहिए? सोचिए, मोदी विरोध के नाम पर अंधा मत होइए, मोदी विरोध के नाम पर अंधा मत होइए। और सोचिए, 60 साल कांग्रेस इस देश की सत्ता में रही है, सब कांग्रेस के समर्थक हैं। मैं इसीलिए कह रहा हूं, इस देश के जो सवर्ण लिबरल पत्रकार हैं वो हिंदू मुस्लिम पर तो मुसलमानों के साथ खड़े हो सकते हैं, इसलिए इस गुट में जाकिर अली त्यागी भी है। जाकिर अली त्यागी वो भी दिलीप मंडल से तमाम इस तरह के सवाल करता है। आप कल्पना कर सकते हैं, ठीक वही हो रहा है। मुगलों का दौर था, तुलसी दुबे ब्राह्मण समाज से आते थे, सत्ता के साथ थे, अपने विचारों को आगे बढ़ा रहे थे। अंग्रेजों का दौर था, तब ये लोग सवाल नहीं पूछेंगे। आज जब मोदी जी का दौर है और जब मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है, SC ST OBC के लिए अत्याचार हो रहा है, दिलीप मंडल हर मुद्दे पर लड़ते हैं। वो SC ST OBC के अत्याचार के खिलाफ भी लड़ते हैं, वो मुसलमानों के साथ हो रहे एट्रोसिटी के खिलाफ भी लड़ते हैं। लेकिन ये लोग जो हैं, इनसे पूछिए, क्या दिलीप मंडल ने आज तक किसी भी धार्मिक हिंसा को सही ठहराया है? क्या दिलीप मंडल ने आज तक किसी भी सरकारी गिरफ्तारी को सही ठहराया है? दिलीप मंडल क्या कह रहे हैं कि हम संविधान के साथ हैं। दिलीप मंडल की गलती यह है कि वो धार्मिक हिंसा के खिलाफ तो बोलते ही हैं, ये जो निम्मो है, रोल्फ है और ये जो आदेश रावल है, उत्कर्ष है, इन सब के जातीय हिंसा के खिलाफ भी बोलते हैं, इसलिए इनकी किरकिरी है। वो चाहते हैं कि दिलीप मंडल धार्मिक हिंसा के खिलाफ तो बोले, लेकिन जातीय हिंसा के खिलाफ ना बोले, जातिवाद के खिलाफ ना बोले। और अब आप लोग बताइए कि भारत की सबसे बड़ी समस्या क्या है, जातिवाद या धार्मिक हिंसा या दोनों? धार्मिक हिंसा है कब से? 1918 से। लेकिन जातिवादी हिंसा कब से है? मुगलों के दौर से, उसका बाद अंग्रेजों के दौर में, और वो आज भी चल रहा है। मैं इसीलिए खुल के कह रहा हूं, मुझसे बहस कीजिए। इस देश के तमाम सवर्ण लिबरल पत्रकार कांग्रेसी हो सकते हैं, बीजेपी हो सकते हैं, ममता के समर्थक हो सकते हैं, लेकिन वो किसी भी कीमत पर SC, ST, OBC minority के समर्थक नहीं हैं। और खासकर वो धार्मिक समर्थन कर सकते हैं, लेकिन वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, जो संवैधानिक अधिकार है, उसके समर्थन में नहीं बोलते हैं। ये ठीक वैसे ही हैं जैसे एक भाई इनका बजरंग दल में है, एक भाई मोदी जी की सरकार में है। सारे सवर्ण तमाम हिंदूवादी संगठनों के मुखिया कौन है, उनकी जाति पता कीजिए। इस देश में बीजेपी के सरकार में सबसे टॉप मोस्ट पोस्ट पर कौन लोग हैं, उनकी जाति पता कीजिए। और कांग्रेस जब आएगी तो क्या हो जाएगा? अरे सही को सही, पत्रकार का क्या काम होता है? सही को सही कहना। अगर दिलीप मंडल कह देते हैं कि जब कांग्रेस को चुनना था तो उसने सचिन तेंदुलकर को चुना, जब मोदी जी को चुनना हुआ तो पीटी उषा बहुजन बेटी को चुना, इसमें कौन सी गलत बात है? जो सही है सही है। अगर दिलीप मंडल कह देते हैं कि जब कांग्रेस को चुनना था तो प्रतिभा ताई को चुना, प्रतिभा सिंह पाटिल को चुना, जब बीजेपी को चुनना हुआ तो उसने एक दलित और एक आदिवासी महिला को चुना राष्ट्रपति के लिए। हम लोग डाइवर्सिटी के पक्षधर हैं। हम लोग सत्ता से सिर्फ दो ही सवाल करते हैं। इस देश में जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है जिसका भी, वो मिलना चाहिए। और जब मैं SC ST OBC की बात करता हूं, ये तमाम लोग जो सवर्ण समाज से हैं, ये सारे के सारे पत्रकार हों या सोशल एक्टिविस्ट हो, जो भी हों, इनसे पूछिए रिजर्वेशन पर इनकी क्या राय है। ये रोफेल गांधी का एक ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, मायावती जी पर ये किस तरह का कमेंट कर रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं, कोई लेफ्टिस्ट हो सकता है, कोई राइटिस्ट हो सकता है, कोई सेकुलर भी हो सकता है, लेकिन जाति के मुद्दे पर जब आप उसकी पूछ उठाइएगा तब आपको पता चलेगा कि इसलिए असली हकीकत क्या है। और दिलीप मंडल वही जब कमजोर नस दबाते हैं तो ये लोग चिल्लाते हैं। दरअसल ये लोग चाहते हैं कि इनका जो बपौती चल रहा था, एक भाई मारेगा दूसरा भाई बचाएगा, आप सिर्फ विक्टिम रहिए। इस देश में SC ST OBC जब से मीडिया में, जुडिशियरी में, ब्यूरोक्रेसी में आने की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो अपने पैरेलल मीडिया हाउसेस खोल रहे हैं, वो सही गलत पर अपनी राय रख रहे हैं। इस देश का बहुजन समाज कांग्रेस से भी लड़ रहा है और बीजेपी से भी लड़ रहा है और लेफ्टिस्टों से भी लड़ रहा है। वो लड़ रहा है मनुवाद से, वो लड़ रहा है जातिवाद से, और वो धार्मिक हिंसा के भी खिलाफ है। वो मुसलमानों के साथ भी खड़ा है, वो दलित, पिछड़े, आदिवासी, इस देश के किसान, इन लोगों को समझ में नहीं आता कि पत्थर चलाने वाला कौन है और पत्थर चलवाने वाला कौन है। ये तमाम सोचिए, चाहे वो आज कल तक जो लोग कांग्रेस की यही सारे सवर्ण रवीश कुमार हों, अन्ना आंदोलन के समर्थक थे, अजीत अंजुम हो, अन्ना आंदोलन के समर्थक थे, ये तमाम सवर्ण पत्रकार, विनोद कापड़ी, मैं तो वहां काम कर रहा था, वो भी अन्ना आंदोलन के समर्थक थे, तब भी दिलीप मंडल अन्ना आंदोलन के खिलाफ थे। लालू यादव तब भी अन्ना आंदोलन के खिलाफ थे, ये तब अन्ना आंदोलन के साथ थे। आज ये राहुल गांधी के साथ हैं, ये कभी अखिलेश यादव के साथ, तेजस्वी यादव के साथ, मायावती जी के साथ, हेमंत सोरेन के साथ नहीं हो सकते हैं। यही जातिवाद है। इसलिए मैं इस देश के तमाम बहुजन सोशल एक्टिविस्टों से कहता हूं कि दिलीप मंडल के साथ मजबूती से खड़ा होइए। इस देश में मान्यवर कांशीराम साहब के जाने के बाद पॉलिटिकल और सोशल प्लेटफॉर्म पर जाति के डिस्कोर्स को खत्म कर दिया गया था, उस जाति के डिस्कोर्स को जिसके आधार पर इस देश में शोषण हुआ है। तथागत बुद्ध से लेकर कबीर, रविदास, पेरियार, फूले, अंबेडकर, बाबा साहेब, रामस्वरूप वर्मा, अंकली, जगदेव बाबू, ये सब किस किस आंदोलन को चला रहे थे? धर्म के आंदोलन को चला रहे थे या जातिवाद के खिलाफ आंदोलन चला रहे थे? मान्यवर कांशीराम साहब, सोनेलाल पटेल, रामस्वरूप वर्मा, आज भी मौर्य। मैं इसलिए कह रहा हूं, दिलीप मंडल ने उस पत्रकारिता में इस जातिगत भेदभाव के खिलाफ आंदोलन चलाया। और भारत की सबसे बड़ी बीमारी है जाति। भारत जाति प्रधान देश है। दिलीप मंडल के साथ मजबूती से खड़े होइए। और ये जिन सोचिए, मुस्लिम समाज को मैं ताकीद कर रहा हूं, आपके साथ सबसे ज्यादा धार्मिक नरसंहार कांग्रेस के दौर में हुआ है, बीजेपी के दौर में भी हो रहा है। एक भाई एक बार मारेगा, दूसरा भाई पीठ पोछेगा। आप अपने पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ खड़े होइए, आप पिछलग्गू मत बनिए। जैसे बहुजन समाज अब डाइवर्सिटी की बात कर रहा है, भागीदारी की बात कर रहा है, जो पॉलिटिकल पार्टी हमारे हक अधिकार की बात करेगा हम उसके साथ हैं। किसी का बंधुआ मजदूर मत बनिए और किसी बहकावे में मत आइए।
इस देश का जिसको आप हिंदू कहते हैं वो SC ST OBC और किसान अपने ही हिंदू धर्म के उन लोगों से लड़ रहा है जो जाति के नाम पर शोषण करते हैं, और वही लोग जो जाति के नाम पर शोषण करते हैं वही आपके धार्मिक हिंसा के असली पैरोकार लोग हैं। तो समझिए आप, जो आपके साथ प्रो मुस्लिम बनता है उसकी जाति चेक कीजिए, वो एक भाई मारेगा एक भाई बचाएगा, आप सिर्फ खेल का फुटबॉल बने रहिए, एक भाई उधर से मारेगा एक भाई उधर से मारेगा। दिलीप मंडल ने इसी के खेल को बदला है, चाहे वो मीडिया हो, जुडिशियरी हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी हो, ब्यूरोक्रेसी हो, बिजनेस हो। अगर दिलीप मंडल की वजह से यहाँ जाति का डिस्कोर्स खड़ा हुआ है और तमाम महापुरुषों के आंदोलन को वो आगे बढ़ा रहे हैं, और इस देश के कॉलेज जो पावर सेंटर्स है, media, judiciary, college university, bureaucracy, business, खेल, स्पोर्ट्स, उसमें बहुजन समाज की भागीदारी तय हो, किसानों की भागीदारी तय हो, धार्मिक अल्पसंख्यकों की भागीदारी तय हो, इसकी लड़ाई दिलीप मंडल लड़ रहे हैं और इसीलिए इनको पेट में दर्द हो रहा है। इसलिए ये जो मनुवादी हैं इनसे सावधान रहिए। कांग्रेसी भी 60 साल तो कांग्रेस थी, क्या मनुवादी नहीं है? इस देश की सच्चाई जाति है, जो जाति नहीं है। जाति के अलावा सब धोखा है। इस देश में सारे फैसले, कोर्ट कचहरी, थाना, पुलिस, दरोगा, शादी ब्याह, उठना बैठना सब जाति के आधार पर होता है। और दिलीप मंडल जब इनकी पूंछ पर, जाति वाली पूंछ पर लात रखते हैं तो ये मिमियाते हैं, ये भौंकते हैं, ये काटने के लिए दौड़ते हैं। मैं इस समय बहुजन समाज को सावधान कर रहा हूं कि इन मनुवादियों से, इन छुपे हुए मनुवादियों से, जिसको मान्यवर कांशीराम साहब ग्रीन ग्रास में ग्रीन स्नैक कहते थे, जो संघी मनुवादी हैं वो तो खुला आम बोलते हैं, वो ज्यादा खतरनाक नहीं है। सबसे ज्यादा खतरनाक है ये ग्रीन ग्रास में छुपे हुए संघी जो उनको पालन पोषण करते हैं। राइट विंग के जो सबसे ज्यादा पालन पोषण करता है ये लेफ्ट विंग और सेकुलर विंग का मनुवादी। इसलिए ऐसे मनुवादियों से सावधान रहिए। इन लोगों को बड़ा दिक्कत होता है कि दिलीप मंडल जाति का डिस्कोर्स क्यों शुरू करता है। आपसे पूछ के बात करेंगे, आप जो कहेंगे वही सही, खाता ना वही, जो मनुवादी कहे वही सही। मैं फिर कह रहा हूं, बहुजन समाज को, SC ST OBC किसान जातियों को, जाट, पटेल, मराठा, गुर्जर, इन सबको ऐसे मनुवादियों से सावधान रहना होगा। इन लोग की पॉलिसी है कि एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस। इनसे पूछिए अखिलेश यादव, लालू यादव, मायावती जी पर, इनसे पूछिए हेमंत सोरेन पर, मुंह सिल जाएगा। इसलिए समय है सत्ता की हिस्सेदारी का। इनसे पूछिए, ओवैसी पर पूछिए क्या टेक है इन लोगों का। मायावती, ओवैसी, इन सब के खिलाफ हैं ये लोग, क्योंकि ये चाहते हैं कि चित्त भी मेरी और पट भी मेरी। और दिलीप मंडल इसका जब पोल खोलते हैं तो उनको लिंचिंग कर रहे हैं। मैं बहुजन समाज से अपील करता हूं, 90% 95% आबादी है हमारी। मैं इस देश के SC ST OBC धार्मिक अल्पसंख्यकों से कि जो लोग जाति के नाम पर हिंसा कर रहे हैं, वही धर्म के नाम पर हिंसा भड़का रहे हैं। उनसे सावधान रहिए। और दिलीप मंडल संवैधानिक आदमी है, कॉन्स्टिट्यूशनल आदमी है और वो संवैधानिक हक अधिकार के पक्ष में है। क्या आप सहमत हैं कि पढ़ा लिखा आदमी को ही चुनाव लड़ना चाहिए? इन्हीं के बाप दादा थे जो आजादी के समय कह रहे थे कि पढ़े लिखे लोग को ही वोट देने का अधिकार हो। मान्यवर साहब ने कहा था जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। पढ़ा लिखा बहुत जरूरी है, जरूरी है पढ़ाई लिखाई, ज्ञान। हम लोग यही तो कह रहे हैं। कौन स्कूल बंद कर रहा है, कौन कॉलेज बंद कर रहा है, कौन प्राइवेटाइजेशन शुरू कर रहा है, कौन फी हाइक कर रहा है, इस पर कभी बोलिए, मुंह सिल जाएगा आपका। ये लोग जानबूझकर तमाम मुद्दों को भड़का, ये आरक्षण पर नहीं बोलेंगे, रिजर्वेशन पर नहीं बोलेंगे, ये सिर्फ BJP Congress, BJP Congress, BJP Congress. जाति पूछ दीजिए तो इनके दुम पर लात पड़ जाता है। दिलीप मंडल के साथ बदसलूकी हुई है, लिंच करने की कोशिश हुई है। nationaldastak की पूरी सॉलिडारिटी है, उस बहुजन आंदोलन के पक्ष में है और मैं इस देश के संविधान के साथ हूं, संवैधानिक अधिकारों के साथ हूं और पूरी तरह से इस देश के कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हूं। और भारत का संविधान कहीं नहीं कहता है कि पढ़ा लिखा आदमी चुनाव नहीं पढ़ा लिखा आदमी चुनाव नहीं लड़ सकता है। तब तो कल आप फुलबतिया देवी को नकार दीजिएगा। ये वही लोग हैं जो लालू यादव का मजाक उड़ाते हैं, वही लोग हैं जो मायावती जी का मजाक उड़ाते हैं, वही लोग हैं जो हेमंत शिबू सोरेन का मजाक उड़ाते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, दो फर्क आया है। कांग्रेस के राज में जाति देखकर कार्रवाई होती थी, चाहे इनकम टैक्स हो, ईडी हो, जेल पहुंचाना हो। मोदी जी के राज में, बीजेपी के राज में पार्टी देखकर कार्रवाई होती है। फर्क नहीं है दोनों में। एक सांपनाथ है तो एक नागनाथ है, और ये दोनों सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां हैं। बहुजनों को अपनी हिस्सेदारी पर सवाल करना चाहिए और दिलीप मंडल वही हिस्सेदारी का सवाल उठा रहे हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
nationaldastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो nationaldastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। nationaldastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।